mushroom के बारे में कुछ मैं पहले भी वीडियो बता चुका हूँ, मैं और और कुछ डिटेल्स में इसके बारे में बता रहा हूँ। इसका जो सही नियम होता है, टेम्परेचर, सभी के बारे में हम लोग एक एक करके बात करेंगे। तो पहले ही मिल्की के बारे में जो बताना है कि ये मार्च के इन से लेके आप अक्टूबर तक इसका फसल ले सकते हो। ये समर बेस्ड एक mushroom होता है, तो इसका 30 से 32 सेंटीग्रेड टेम्परेचर बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये 38 तक अच्छा प्रोडक्शन दे सकता है। और इसका जो ह्यूमिडिटी लेवल है वो 80 से 85 रहे तो बेहतर है, नहीं तो थोड़ा बहुत कम भी हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। और इसी के साथ जो एक्स्ट्रा चीज़ लगता है वो है केसिंग सॉइल। ये केसिंग सॉइल के बारे में मैं पहले भी एक बहुत ही डिटेल वीडियो बना चुका हूँ और आज फिर से केसिंग सॉइल का एक एक्सपेरिमेंट मैंने किया, जो इंजीनियरली हम लोग जो करते हैं गोबर के साथ। मैंने बहुत सारा तरीका पहले भी बता चुका हूँ, पहले दिखा भी चुका हूँ, आज भी दिखा रहा हूँ और आज एक और एक्स्ट्रा भी चीज़ दिखाऊंगा वो तो वीडियो को अंत तक देखिए। इसका जो भी रिजल्ट है वीडियो के अंत तक दिया हुआ है ऑलरेडी। तो जैसे कि देखते हैं कि ऊपर का जो हिस्सा है हम लोग को काट देना पड़ता है, ऑयस्टर की तरह ये पूरा बॉडी से नहीं निकलता है, सिर्फ टॉप पोजीशन से निकलता है। और जब ऊपर का बहुत ही अच्छे से कवक जाल जो होता है बहुत ही अच्छे से स्पॉन रन ले लेता है, उसी के बाद हम उसमें केसिंग सॉइल डालते हैं। तो केसिंग सॉइल डालने से पहले आप देख रहे हो कितना अच्छा मतलब पूरा कवक जाल इसको घेर चुका है। ये स्टेरिलाइजेशन और टेम्परेचर लेवल अगर अच्छा हो तो ज़रूर आपको भी ऐसा होना चाहिए। और मेरा ये छोटा सा एक टेस्ट करने का एक रूम है मेरा ये। यहाँ पर मेरा मेरा जो भी जितना भी बैच का स्पॉन निकलता है सभी स्पॉन का मैं यहाँ पर टेस्टिंग करता रहता हूँ। तो आज भी ये टेस्ट कर रहा हूँ, मेरा तीन चार बैच का मिल्की निकल चुका है, सभी का एक एक करके यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है। तो अभी जो केसिंग सॉइल है, केसिंग सॉइल का भी एक पीएच लेवल होता है जो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हम लोग बहुत अच्छे से स्टेरिलाइजेशन किया, ये किया वो किया, फिर भी ऊपर का कॉपरीनेस आता है। कॉपरीनेस आने का एक बहुत बड़ा रीज़न है आपका टेम्परेचर तो एक है ही, मगर आपका इसका पीएच पीएच बैलेंस भी बहुत ही इफ़ेक्टिव चीज़ है। अगर पीएच ठीक ठाक ना हो तो अदर फंगल का इन्फेक्शन आपका केसिंग सॉइल के भी साथ आ सकता है। आप समझ लीजिए बेड बहुत ही अच्छे से स्टेरिलाइजेशन हो चुका है और केसिंग सॉइल अच्छे से ना हो तो आपका ये केसिंग सॉइल में भी से भी आपका दूसरा फंगस अटैक हो सकता है। तो इसी केसिंग सॉइल को बहुत ही अच्छे से स्टेरिलाइजेशन करना पड़ता है। मैं जो हमेशा प्रेफर करता हूँ स्टीमिंग, अगर ठीक ठाक स्टीमिंग स्टेरिलाइजेशन हो तो इसमें आपको बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन मिलेगा। आप इसके लिए घर का जो बर्तन है आप प्रेशर कुकर का यूज़ कर सकते हो, और अगर आप केमिकली करना चाहते हो तो फॉर्मलिन और बेविस्टिन भी यूज़ कर सकते हो। मगर मुझे लगता है कि आपको आप एक बार करके देखिए, ऑर्गेनिक प्रोसेस से आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि मैं हमेशा से ऑर्गेनिक ही करता आया हुआ हूँ। और आपको जो बर्तन दिख रहा है इसी बर्तन के ऊपर ही एक आ, सिर्फ हीट दे के मैंने इसको स्टेरिलाइजेशन किया और नथिंग एल्स। तो आज जो देख रहे हैं ये थर्टी फाइव डेज़ है इसका, इस बेड का जो उम्र है। तो थर्टी फाइव डेज़ इसीलिए लगता है क्योंकि ऑयस्टर के जो ग्रोथ होता है उसके हिसाब से मिल्की का ग्रोथ थोड़ा स्लो होता है। ये बाय नेचर होता है, ऐसा नहीं है कि किसी का स्पॉन के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं, क्योंकि ये नेचुरल ग्रोथ प्रोसेस ही ऐसा ही होता है। सो आप तब तक वेट कीजिए जब तक ऊपर पूरा का पूरा देखिए कवक जाल ऐसे पूरा इसको पूरा कवर अप ना कर ले। तो कवर अप हो जाने के बाद आप ऊपर का सरफेस बहुत कल्टीवेटर तोड़ भी देते हैं। मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ तोड़ने वोड़ने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ ऊपर को हल्के से खोल के सिर्फ केसिंग सॉइल को आपको हल्के कर हल्का हल्का हाथों से आपको ऊपर देना है। तो इसी का जो प्रोडक्शन का जो जो भी रिजल्ट होगा ये वीडियो का अंत तक दिया हुआ है, तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपका इसका जो प्रोडक्शन है वो भी मालूम चले कैसा है। क्योंकि आज इसके ऊपर हम लोग एक दूसरे टाइप का भी केसिंग सॉइल करने वाले हैं, बालू का, मैं वो भी दिखाने वाला हूँ। और इसका कंटामिनेशन आने का जो सबसे ज़्यादा आता है वो आपका कॉप्रिनसी ज़्यादातर वक्त मिल्की में आने का चांसेस रहता है। तो आप ज़रूर ये आपका केसिंग सॉइल का जो भी पीएच है, पीएच ज़रूर आपको छः से साढ़े सात के अंदर ही होना चाहिए। सबसे बेहतर तो होता है सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट टू तक। ये एक केसिंग सॉइल का अच्छा पीएच माना जाता है। तो पीएच अगर ऊपर नीचे हो तो आप जिप्सम को मिला के पीएच को मतलब बढ़ा सकते हो और कैल्शियम कार्बोनेट को देके आप पीएच को कम कम कर सकते हो। अगर पीएच का अगर आपका ऊपर नीचे हो जाए तो ये दोनों चीज़ मिला के आप पीएच को बहुत ही आसानी से कंट्रोल में ला सकते हो। तो जैसे कि देख रहे हैं हमारा पूरा बाकी का भी जो बेड है करीब करीब रेडी हो चुका है। तो चलिए अभी हम लोग इसमें केसिंग सॉइल दे देते हैं। केसिंग सॉइल का जो ऊंचाई होता है वो हम लोग आपका डेढ़ से दो इंच होना चाहिए। तो चलिए देखे भी दिखाते हैं जितना ये स्टेरिलाइज्ड किया हुआ है, मैंने इसमें कोई भी केमिकल नहीं मिला है। सिर्फ जो सिक्सटी और फोर्टी, सिक्सटी परसेंट आपका गोबर का सार और जो पुराना गोबर होता है मिनिमम एक साल का पुराना होना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो अदर फंगस का आने का चांसेस रहता है। और उसके साथ गार्डनिंग सॉइल आप दे सकते हो, उसके साथ कोकोपीट भी थोड़ा बहुत मिला सकते हो। कोकोपीट आपका इसलिए मिलाते हैं ताकि इसमें पानी का जो क्वांटिटी है वो बना रहे। आपको सिर्फ ध्यान में जब आपको उसके ऊपर स्प्रे भी करेंगे तभी ये ध्यान रखें कि सिर्फ केसिंग सॉइल ही भीगना चाहिए और आपको बिल्कुल भी दबाना नहीं है। इसको एकदम भी लूज तरीके से आपको रखना है ताकि इसमें एयर सर्कुलेशन इस बेड के अंदर तक बना रहे। थ्रू अप जो आपका केसिंग सॉइल है उसके साथ ये होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका ऊपर पूरा एयर टाइट हो जाएगा तो आपका जो प्रोडक्शन है बहुत ही कम हो जाएगा। तो इसीलिए इसको ज़्यादा दबाना नहीं है, एकदम हल्का हाथों से डेढ़ से दो इंच तक आपको पूरा फिलअप करना है ऊपर से। इसका मार्केट रेट भी बहुत ही अच्छा होता है, इसका लाइफ स्पैन जो है वो भी बहुत कमाल का है। इसीलिए ज़रूर सीजनल जो है ऑयस्टर गर्मियों में ज़्यादा रिस्की होता है, तो ऑयस्टर से ये कम रिस्क है। सिर्फ आपको ये केसिंग सॉइल को थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए, बस दैट्स इट. आप अगर बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हो इससे। बहुत सारे जगह पे ये बहुत ही कमाल का मार्केट है। और सबसे इसका plus पॉइंट जो है कि आपको इसके लिए बहुत सारा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है। आप इसको जो केसिंग सॉइल है इसको एकदम बहुत ही कम खर्चे में ही एकदम लोकली आपको मिल सकता है। गार्डनिंग सॉइल फ्री में ही होता है, तो आपका इसमें कॉस्टिंग भी बहुत कम हो जाता है। हालांकि मैंने पहले भी बता चुका हूँ डिफरेंट काइंड ऑफ जो जो केसिंग सॉइल है उसके बारे में। और मगर आज मैं ये नॉर्मली हम लोग जो करते हैं और इसी के साथ एक और एक केसिंग सॉइल के बारे में बता रहे हैं जो बालू, और उसका भी कमाल का प्रोडक्शन आया हुआ है। मैं उसका वीडियो भी अंत तक दे के रखा हूँ, तो वीडियो अंत तक देखिए उसका जो रिज़ल्ट है उसको देखने के लिए, क्योंकि मुझे भी एक्सपेक्टेशन नहीं था कि उससे भी अच्छा आ सकता है। तो चलिए देख रहे हैं जैसे कि हमारा एक बेड करीब करीब रेडी है। इसी के ऊपर हम लोग तुरंत उसके ऊपर पानी का एक बार छिड़काव करते हैं। ये ध्यान में रखें कि पानी कभी भी केसिंग सॉइल को पूरा पार करके नीचे तक ना जाए। पानी सिर्फ इतना ही देना चाहिए जितना कि आपका केसिंग सॉइल भीगा रहे, बस दैट्स it. और आपका रूम का टेम्परेचर थर्टी अप हो तो अच्छा है, थर्टी टू अगर होता है सब सबसे बेहतर है, और ह्यूमिडिटी एट्टी। तो ये एकदम बेसिक चीज़ है। और फ्रूटिंग जब आप मुंह को उसको ऐसे कैसिंग सॉइल देते देते हो, उसी के बाद से ही आपका रूम का जो फ्रेश एयर का एक्सचेंज है वो बहुत ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि मिल्की के लिए फ्रेश एयर बहुत ही होना ज़रूरी है, नहीं तो इसका प्रोडक्शन में देरी भी हो सकता है। और एक चीज़ है मिल्की के लिए लाइट, लाइट बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। मिल्की लाइट डायरेक्शन फॉलो करता है। और अगर मैं जैसे कि बोल रहा था बालू के बारे में, इसी बेड में हम लोग सिर्फ बालू का जो केसिंग सॉइल है उसको यूज़ करेंगे। ये थोड़ा मोटा दाना का जो बालू मिलता है वो आप यूज़ कर सकते हो। इसको भी स्टेरिलाइज्ड करना पड़ता है, मगर मुझे इसमें अच्छा बुरा दोनों माइनस दोनों चीज़ है, मगर इसमें कॉपरीनेस आने का चांसेस करीब करीब ना के बराबर है। बालू में कॉपरीनेस नहीं आता है, ये एक plus पॉइंट है। दूसरा plus पॉइंट ये है कि हमारा नॉर्मल जो केसिंग सॉइल है उसमें कुछ स्मेलिंग आता है, एक एक्स्ट्रा स्मेलिंग आता है जो बहुत सारे कंज्यूमर पसंद नहीं करते हैं। मगर milky mushroom का खुद का एक स्मेल होता है जो स्मेल बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आता है। तो ऐसा अगर आप प्रॉब्लम फेस कर सकते कर रहे हो तो उसके लिए ये बालू है मेन चीज़। बालू का अगर आप जो केसिंग सॉइल है वो यूज़ करते हो तो उससे आप कोई स्मेल नहीं आएगा। ये एक चीज़ है, मतलब ज़्यादा स्मेल नहीं आता, बहुत ही लाइट स्मेलिंग हो जाता है, मुझे पता नहीं क्यों, मगर ये सच में हुआ है क्योंकि मैं खुद टेस्ट करके देखा हूँ। और आप लोग भी टेस्ट कीजिए, मैं नहीं बोलता हूँ कि मैं जो बोलता हूँ सो सही है, मगर मैं टेस्ट करता हूँ उसी के बाद रिज़ल्ट जान के ही आप लोगों को बोलता हूँ। आप लोग भी टेस्ट कीजिए, आप लोगों का जो व्यूज़ है मुझे मुझसे भी शेयर कीजिए तो मेरा भी जानकारी थोड़ा बढ़ेगा।
और ये वीडियोस बनाने का एक ही मेरा मकसद है, मेरा बहुत सारा फार्मर्स जो हैं मेरे से जुड़ के काम करते हैं, मुझसे स्मॉल लेके स्पॉन लेके काम करते हैं। तो मैं कोशिश करता हूँ उन लोगों को भी अलग अलग तरीक़ों से अगर इंटरेस्ट गो अप किया जाए, और इसी के लिए मैं ये सब वीडियो बनाता हूँ। और आप लोग भी ट्राई कीजिए, हमेशा हाथों के सामने जो मिलता है उसी से आपका जो प्रोडक्शन निकलने का कैपेसिटी है वो बना सकते हो, तो कमाल का चीज़ है। तो ये सब हमारा केसिंग सॉइल करीब करीब रेडी हो चुका है। तो इसको ऐसे ही हम लोग अभी थोड़ा फ्रेश एयर का जहाँ ज़्यादा एक्सचेंज होता है वहाँ पर मैं रख दूँगा, और उसके बाद जो भी रिज़ल्ट आता है मैं धीरे धीरे देता रहूँगा। और समझ लीजिए अगर आपका टेम्परेचर सब सब कुछ ठीक रहे, ह्यूमिडिटी, ये केसिंग सॉइल के सात से दस दिन में आपका जो ऊपर का पिनहेड है वो आना शुरू हो जाएगा। मैं वो भी वीडियो लास्ट तक दे देता हूँ कि इसका क्या अपडेट है, और तो लास्ट तक वीडियो को देखिए, ताकि मैं स्पेशली इसीलिए बोल रहा हूँ लास्ट तक देखिए, क्योंकि इसका जो मतलब पिनहेड और जो जो भी आ रहा है, ये आपके सामने जो दिख रहा है, ये आफ्टर फाइव डेज मतलब पाँच दिन के बाद इसका जो प्रोडक्शन ग्रोथ है, अब देखिए थोड़ा बहुत सफ़ेद भी होके रखा है। अगर आप milky mushroom में नया हो तो पहले छोटे करके कीजिए, उसके बाद बड़े फार्म में जाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इसके अगर थोड़ा बहुत डिफ़िकल्टीज होता है और कॉपरीनेस अगर आता है तो थोड़ा दिक्कत हो जाता है नया फार्मर्स के लिए, क्योंकि मैंने देखा सबसे ज़्यादा परेशानी कॉपरीनेस के लिए आते हैं। तो अगर आपका ये आ रहा है तो आप एक पीएच पेपर ले सकते हो। पीएच पेपर अमेज़ोन में आपको बहुत ही कम कीमत में मिल जाता है, या कोई भी लेबोरेटरी दुकान से आप ले सकते हो पीएच पेपर। तो ये मेरा टेस्टिंग रूम है, इसीलिए मैं यहाँ पर अलग-अलग जो हर एक बैच का जो प्रोडक्शन कितना क्या होता है वो मैं हर एक बैच के एक एक बेड मैं बनाता हूँ यहाँ पर, ताकि मैं भी, और मुझे हमेशा फ्रेश टिश्यू का भी ज़रूरत पड़ता है। तो ये देखिए आपका ये दस दिनों में के बाद मेरा जो प्रोडक्शन वो आने लग चुका है। बहुत ही अच्छा मतलब इसमें पिनहेड आया हुआ है, देख रहे हैं एक भी कंटामिनेशन नहीं है। कंटामिनेशन का मैं जो मानता हूँ टेम्परेचर टेम्परेचर अगर सही रहे तो कंटेमिनेशन नहीं आएगा। टेम्परेचर अगर ग्रोथ के लिए सही नहीं है तो बस वो तो गया। ये देखिए, ऐसे हम लोग जो पहले का नॉर्मल जो केसिंग सॉइल से काम करते हैं, उसी का बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन इन जनरली ऐसे ही आता है। उसमें भी जस्ट आना शुरू हुआ है तो बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन आया है। तो अभी हम लोग जाएँगे आपका बालू के ऊपर। बालू का प्रोडक्शन थोड़ा लेट है, ये माइनस पॉइंट उसका जो है, ये देख रहे हैं दस दिनों में इसमें करीब करीब अच्छा आ चुका है, मगर बालू में उतना कुछ प्रोग्रेस नहीं मिला मुझे दस दिनों के बाद भी। जहाँ पर दस दिनों में आफ्टर दस दिन केसिंग सॉइल करने के बाद ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन शुरू हो चुका है ऑलरेडी। ये कल तक सभी मार्केट में जाने के लिए रेडी हो जाएगा, मगर बालू में अभी तक उसका अच्छा ग्रोथ नहीं मिला है, मगर मैं वेट करूँगा। तो जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पर बालू में मुझे फर्स्ट पीनेट मिला थर्टीन डेज में आफ्टर केसिंग सॉइल, और इसमें जो भी पीनेट आया हुआ है बीच में से कोई पीनेट नहीं आया हुआ है। मुझे लगता है कि बालू के साथ और कुछ कंकड़ पत्थर मिलाना ज़रूरी है, क्योंकि मिडिल में जो है वहाँ पर एयर एक्सचेंज ज़्यादा नहीं हो रहा है। वैसे नीचे का बेड तो बहुत ही अच्छा माइसेलियम ग्रोथ हुआ है। ये थर्टीन डेज़ में मुझे दो पिनहेड मिला है देखने को, और इसमें जो है थोड़ा दिनों में ज़्यादा पानी देना पड़ रहा है करीब करीब दूसरों से। जैसे कि मिल्की का जो अदर्स बेड है, मुझे एक बार से ज़्यादा पानी नहीं देना पड़ता है। एक बार ही ठीक ठाक पानी देने से और रूम का ह्यूमिडिटी अगर ठीक ठाक रहे तो वो लंबे समय तक भीगा रखता है। मगर ये जो सैंड का है, ये मुझे दो से तीन बार भिगाना पड़ रहा है, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी वेपर अप हो जा रहा है। ये मुझे एक माइनस पॉइंट भी मिला, मगर फिर भी मैं इसके प्रोडक्शन से खुश हूँ, क्योंकि इसका जो स्मेलिंग पार्ट है ये बहुत ही, ये देखिए, ये आफ्टर सिक्सटीन डेज मुझे इतना बड़ा एक प्रोडक्शन मिला है, इससे बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन है, आप देख सकते।